सब्सक्राइब राजनीतिक का गड़ माना जाता है क्या देख रहे हैं कि इसकी सरकार बन वहीं है क्या मुद्बे हैं कि इस प्रदेश की जनता ने इसे क्या एजेंडा सेट किया है यह यह बहुत भाइने एक भूर अलोक तांतरी जन विरोधी मेनद कस विरोधी सरकार को खार के फेकना है यह जनता ने अपना एजेंडा सेट किया और पिछले 5 वरस तक जनता जिस्तने से इनके खिलाफ सड़क पर भिपच्छ की भूमिका मे तो उसे बात जाल लिए कि भाजपा के खिलाफ एक जनुता क्या जो एक बहुत ब्यापक हिस्सा है किसान है मजदूर है नौजवान है चात्र है वे सारे लोग लाम्मन है और वे भाजपा को उखार कर फेकेंगे एक घोर अलोगतां तरीक और जन्विरोधी सत्ता का आंथ होन मनोट कुमार पांडे की जगहा पर स्वामी प्रसाद मौर्याजी जो अभी आए हैं बाट बाट पर फोड़के उनके बेटे को ठिकट मिला है तो क्या लगए तो कहां से कौन चौन लड़ेगा क्या भविस्त होगा यह दिखे सासागवर की राजनीत में सब होता रहता है ल जो है कॉंग्रेस में रहकर के भी यहां सदर विधायक ने जो है अभी कहा कि भाई हमको घुटन हो रही थी तो हम स्वच्च वाता वरण में आ गये हैं तो यह सब तो चलता रहता है यह आउसरवाद है जनता के जो बुनियादी सवाल है बात यह नहीं कौन आ रहा है और कि जो जरूरतें हैं रोशमर्रा की जिन्दी की विदो सवाल है और इस देश के दर नागरी कहिकारों की इस देश के मचाने की सवाल मेचाने की सबिद्या बचाने के का यह नहीं पर जो में आप मैंदान में रही है वह तक्ते उनका अपना एजंडर सेट बाकि यह सब आना जाना यह सब प्रक्रिया भी बहुत सारे लोग आएंगे अभी अभी आप फिर देखेंगे दस दिन दर की पहुंजा रहें बहुत आ रहें मैं अफरोज आलम हूँ अखिल वारती किसान मासबा में हूँ अभी विदान सबा के चुनाओ हो गए हैं सुरूर राइबरेली में क्या देख रहे हैं उकता प्रदेश में लगातार आना जाना चालू हो गया है पार्टियों का और आप किसान मोर्चे से जुड़े हुए रहे किसान के लिए तो जो बाज़पा की सरकार है वो पूरी तरीके से एक बहुत ही जो है अपराधियों की तरीके से बरताओ किसान में किस सरकार ने किया एक साल से जो किसान अंदोलन चला वो उस किसान अंदोलन ने बहुत सारी चीज़ों को तोड़ा है वहां की जो कीले उन्होंने लगाई जो उन्होंने साथ सो लोगों की जाने ली और जिस तरीके से इस कानून को लाए और लखीमपूर में जिस तरीके से किसानों को जो है गाड़ियों से रौन के मारा गया किसान ये कोई भी चीज भूला नहीं है किसानों ने इनकी सरकार को जुकाया जीत के जरूर गया लेकिन बहुत सारे घाव लेकर अपने घरों को गया है जो इस सरकार ने दिये हैं बीरेंद कुमार अपकी विद्धान सभा का चुनाव चालूर हो गया है जी जी क्या मुद्धों को लेकर आपकी दर बोर्ट कर रहे हैं किस पार्टी का आप ज्यादा तर देख रहे हैं किया देखो हमां कोई पार्टी बिसे से मतलब नहीं ना हमां मतलब सर जुन हिताय उस सूख है हर जाइद के फाइदा हुए सबका फाइदा हुए वी लोग है जो भूल याए ओप जब 500 रुपियाम सिलेंडर रहा है 500 रुपियाम डिएपी रही है रही कि नहीं पहले रही है किसान है तो हरगादमी किसान है सबक़े रहा रहा तो यिसे जिए जंता का सचा समान उप्लब्ब कराए भाने पीने घाधी घहती समान सचा उप रहा इनी करें खाने ट्रुपिक्त आरेगा उसी नाहीं आने चाहिए के डिलेवरी होनी है रात प्रवार को लेकर आते हैं यहां पर परसों होता है अपना घर जाते लोग तो इसमें हर आदमी फायदा उठा रहा है इसमें कोई एक वर्ग फायदा ने उठा रहा है इसमें जोटाई कम परत रहे इंजन बहुत जहां नहर किसी चाहिए लोग नहीं नहीं दूसरी चीज जैसे घरी बाद में महिलाएं है किसों को मुख्याले आना है तब 20 रुप्य टाइम के रहा पचास रुप्य होईगा उसी डीजल के रेट बढ़ा है तमाम जनता को नुकसान है कि अगर गड़ी नहीं उचहार से जिसको राइवली आना है यह डलमाउ से जिसको आना यह बचनावा से की इसको आना है तब किराया 20 रुप्या पचीज रुप्या राज 50 रुप्या होईगा इसी डीजल के रेट से पर्चे दिशन देव नारायन यादो ग्रामपोष्ट बदोखर राय बरेली चुनाव आ गया है विदान सभागा आप लोग ग्रामीर से स सब जगे यही चड़्चा है कि समाजवादी पार्टी अपकी बार सरकार बना रही करें अपकी बार सपा की सरकार बनना ता है क्योंकि क्यों हमारी सारी फसल जानवर सारे चटे जा रहे है मान लीजिए ये हमको रासन दे रहे हैं ये हमको मान लीजए 2000 रुपई हमसे 10,000 ले ले हमसे 10,000 ले ले लेकिन ये जानवर की बेवस्था गरा दे इनके हम 2000 के भूखे नहीं और क्या देखने को मिला अफिदार मतलब यह है कि हम किसान है हमारा जानवरों द्वारा बहुत ही अनहित हो रहा है मान लिजे दो हजार और यह इसमें यह बहुत दे करके हमको बलगला रहे हैं तो इससे कि हमारे घर मान लिजे रासन देते हैं रासन देते हैं हमारा दस्वारा आदमी का परिवार है इनके दस बीस किलो रासन में हमारा परिवार चल जाएगा अब ब्रहमण है जी समाजवादी में ब्रहमण वर्ग क्या देख रहा है अभी समाजवादी में ब्रहमड वर रहना ही भलाई है सपा में रहना ही भलाई है उसके लिए ब्रहमड के लिए क्योंकि बीजेपी में जो है उसका अनहित हुआ है